नमस्कार किसान साथियों, मैं अमर कुमार पटेल आपका Agri K.N चैनल में स्वागत करता हूं। किसान साथियों, आज मैं बात करने वाला हूं कावेरी सीड्स के टॉप फाइव वैरायटियों के बारे में। टाइप टॉप फाइव वैरायटियों में हमने किसान साथियों चार वैरायटी हाइब्रिड रखी है और एक वैरायटी रिसर्च वैरायटी का रखा है हमने। किसान साथियों, हम इन पांचों वैरायटियों के बारे में बात करेंगे। तो ये पांचों वैरायटियाँ बहुत ही अच्छा उत्पादन देके जाती है और इनकी नाम बहुत चलते हैं किसान साथियों। चलिए ज़्यादा ना समय लेते हुए आपने अगर Agri K.N चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए किसान साथियों, इन पांचों वैरायटियों के बारे में बात करेंगे, इनके फसल की अवधि के बारे में बात करेंगे, इनके बीज दर के बारे में बात करेंगे और इनके उत्पादन के बारे में बात करेंगे और इनके खासियतों के बारे में बात करेंगे किसान साथियों। तो चलिए, जो हमने पहले नंबर में रखा है उस वैरायटी के बारे में बात करेंगे। तो यह 511 के नाम से आता है, कावेरी सीड्स का है और यह रिसर्च धान की वैरायटी है किसान साथियों। इसके फसल की अवधि के बारे में बात करेंगे तो 145 से 150 दिनों का इसके फसल की अवधि होती है किसान साथियों। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए इसके बीज दर के बारे में बात कर लें तो बीज दर प्रति एकड़ 9 केजी के दर से लगता है। और इसकी खासियतों के बारे में बात कर ले तो इसके पौधे की ऊंचाई 110 से 115 सेंटीमीटर की इसके पौधे की ऊंचाई होती है। और किसान साथियों, आगे में हम बात कर ले इसके उत्पादन के बारे में किसान साथियों। तो इसके उत्पादन के बारे में बात करने से पहले इसके दानों के बारे में बात करेंगे। तो इसका दाना छोटा एवं मोटा होता है और गोलेदार दिखता है इसका दाना और मध्यम लंबा होता है किसान साथियों। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए इसके उत्पादन के बारे में बात करेंगे। तो इसका कम से कम उत्पादन पाया गया है 22 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन इसका 42 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से। रिसर्च धान में बहुत ही अच्छा उत्पादन देने वाली वैरायटी है किसान साथियों। चलिए हमने जिसको टॉप टू में रखा है हमारे, वो उस वैरायटी के बारे में बात करें। दूसरे नंबर में हमारी जो धान की वैरायटी है किसान साथियों, वो कावेरी चार सौ अड़सठ है। इसके फसल की अवधि के बारे में बात करेंगे तो 115 से 120 दिनों की इसकी फसल की अवधि। इसके बीज दर के बारे में बात करेंगे तो बीज दर प्रति एकड़ छः के जी के दर से लगता है। इसके पौधे की ऊंचाई के बारे में बात करेंगे तो 105 सेंटीमीटर से 110 सेंटीमीटर के बीच में होता है इसके पौधे की ऊंचाई। और इसके आगे में थोड़ी सी हम जानकारी लेंगे तो इसकी बालियाँ लंबी होती है और गुच्छेदार दिखती है। और किसान साथियों, इस वैरायटी के चावल के बारे में बात करेंगे तो पतला एवं लंबा होता है। और किसान साथियों, यह वैरायटी बहुत ही शानदार उत्पादन देके जाती है। इसके उत्पादन के बारे में बात करेंगे तो 22 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से उत्पादन देता है कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन इसने, इस वैरायटी ने चौंतीस कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से दिया। चलिए किसान साथियों, हमारे किसान साथियों हमारी जो तीसरे नंबर की धान की वैरायटी है उसके बारे में जान ले। तो किसान साथियों, हमने रखा है कावेरी कंपनी का चार सौ तिहत्तर धान की वैरायटी के बारे में। चलिए इसके फसल की अवधि के बारे में जान ले। चार सौ तिहत्तर जो है 120 से 125 दिनों में पककर तैयार हो जाता है। इसके पौधे की ऊंचाई मध्यम होती है। किसान साथियों, इस वैरायटी के बारे में आगे मैं बात करेंगे बीज दर के बारे में। तो बीज दर प्रति एकड़ छः के जी के दर से लगता है और इसके दाने के बारे में बात कर ले तो दाना इसका मोटा होता है और लंबा होता है। हल्का किसान साथियों, ये बोल्ड दाने में आता है कहा जाए तो। यह वैरायटी के पौधे गिरने के प्रति सहनशील होता है। आगे मैं जैसे बात कर लेंगे इसके उत्पादन के बारे में तो उत्पादन किसान साथियों किसान साथियों यह वजनदार दाने का होता है। इस कारण इसका उत्पादन कम से कम 24 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से पाया गया है और ज़्यादा से ज़्यादा इसका उत्पादन पाया गया है 38 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से। तो किसान साथियों, यह उत्पादन के मामले में भी बहुत शानदार वैरायटी है। अगली हमने जो चौथे नंबर की वैरायटी है उस वैरायटी के बारे में बात करेंगे। किसान साथियों, हमारे चौथे नंबर में जो वैरायटी रखे हैं वो नब्बे नब्बे है। कावेरी का नब्बे नब्बे धान बहुत ही प्रचलित धान की वैरायटी है। किसान साथियों, बहुत ही समय तक किसानों के दिल में राज की है ये वैरायटी। तो चलिए इसके फसल की अवधि के बारे में बात करेंगे। किसान साथियों, नब्बे नब्बे की फसल की अवधि होती है 130 से 135 दिनों की इसकी फसल की अवधि होती है। इसके बीज दर के बारे में बात कर ले किसान साथियों तो छः के जी प्रति एकड़ के दर से लगता है नर्सरी विधि से लगाने पर। और इसके दाने के बारे में बात कर ले तो दाना इसका पतला एवं लंबा होता है। और किसान साथियों, इसके वैरायटी के आगे में बात कर ले तो इसके पौधे की ऊंचाई मध्यम होती है। इसमें बालियों में दानों का संख्या अधिक होती है। दानों की संख्या के साथ साथ किसान साथियों, इसके बालियों में दानों का पूरा भराव होता है। आगे में जैसे बात कर ले इस वैरायटी के उत्पादन के बारे में तो किसान साथियों, इसका भी उत्पादन बहुत ही शानदार है। अट्ठाईस क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से कम से कम पाया गया है और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन इस वैरायटी का पाया गया है किसान साथियों चालीस क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से। तो किसान साथियों, हमने जिसको पाँचवें नंबर में जिस वैरायटी को हमने रखा है वह कावेरी कंपनी का 475 धान की वैरायटी है किसान साथियों। यह भी वैरायटी बहुत ही शानदार वैरायटी है किसान साथियों। चलिए इसके फसल की अवधि के बारे में बात कर लें तो किसान साथियों, इसका फसल की अवधि होती है 120 से 125 दिनों की इसके फसल की अवधि होती है। किसान साथियों, इसके बीज दर के बारे में बात करें तो बीज दर प्रति एकड़ छः के जी के दर से लगता है नर्सरी विधि से लगाने पर। आगे में जैसे बात कर लें किसान साथियों इसके दाने के बारे में तो इसका दाना पतला एवं लंबा होता है, मध्यम आकार का इसका दाना होता है। किसान साथियों, इसके आगे में जैसे बात कर लें तो बा-, बालियों में दानों की संख्या अधिक होती है, इसमें कल्लों का फुटाव भी अधिक होता है और इसके जो पौधे होते हैं वो मध्यम ऊंचाई के होते हैं। तो किसान साथियों, इस वैरायटी के आगे में हम जैसे बात कर लें उत्पादन के बारे में तो किसान साथियों, इस वैरायटी का उत्पादन भी कम से कम देखा गया है 26 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन पाया गया है किसान साथियों इस वैरायटी का 36 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से। किसान साथियों, यह पांचों वैरायटी कावेरी कंपनी की है, बहुत ही अच्छी वैरायटियां हैं और यह पांचों वैरायटी में से तीन वैरायटी मध्यम आकार के दाने के हैं और दो वैरायटी जो है वो बोल्ड दाने का आकार का है। किसान साथियों, यह पांचों वैरायटियां बहुत ही चलने वाली वैरायटियां हैं, बहुत ही किसानों को पसंद आती हैं। तो किसान साथियों, यह पांचों वैरायटियों को आप लगा सकते हैं और कमेंट करके बताएं अगर आपने लगाए हैं तो। हमें आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथी।